हेलो गाइस, मैं मनीष आपका स्वागत करता हूं इस ज़बरदस्त वीडियो में। इसमें हम बात करेंगे ड्राइंग की। जो ड्राइंग आप सामने देख रहे हैं ये क्लियरली आपको समझ में आ जाए, इसके लिए मैंने इसका थ्री डी व्यू भी बनाया है। आप देख रहे हैं यहाँ पे इसकी मशीनिंग हो रही है और ये कट रहा है पूरा, एक सिलेंड्रिकल पार्ट है, उसमें जो स्टेप बनने वाले ये देखिए अभी कुछ स्टेप्स बने हैं ये वाले, जहाँ पे आप देख रहे हैं ड्राइंग में भी, टू डी ड्राइंग में, और ये ग्रूव कट रहा है, गड्ढा सा आप दिख रहा है, गड्ढा जैसे आपको जो दिखाई दे रहा है वो ग्रूव कट रहा है, ठीक है, ग्रूव बन गया है। इसके बाद इसको देखिए आप, स्टेप और ग्रूव बन गया है, ठीक है। और यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो ओडी है, इस ओडी पे थ्रेड कटनी है। Thread M forty two into one point five की जो थ्रेड दे रखी है, चूड़ियाँ बोलते हैं जिनको हिंदी में, नेशनल थ्रेड, वो कटने वाली है। यहाँ पे ये देखिए वो भी हमने कट कर दिया है। यहाँ पे बन गई thread M forty two into one point five की थ्रेड कट गई, ठीक है। अब ये जॉब देखिए आपको, ये इसका जो ये आगे वाला हिस्सा है ये कुछ ज़्यादा मोटा दिखाई दे रहा होगा, तो अब इसको हम फेसिंग करके इसकी टोटल लेंथ बनाएंगे तो ये भी बराबर हो जाएगा। इसको फेस कर देते हैं, जब फेस करेंगे तो इसकी लेंथ 41.3 बन जाएगी। ये देखिए फेस करने के बाद में अभी ये कुछ ड्राइंग जैसा दिखने में लग रहा है, जैसे कि ड्राइंग में वैसा कुछ दिखाई दे रहा है, लेकिन अभी भी इसमें अंतर है, क्योंकि ड्राइंग के बीच में देखिए यहाँ पे होलो बना हुआ है, आईडी बनी हुई है, तो इस आईडी को अब बनाते हैं। सबसे पहले इसमें क्या करेंगे, ड्रिल होल कर देंगे, आर पार इसमें ड्रिल होल करेंगे तो देखिए ये पूरा 20 एम एम का ड्रिल हो गया है। आर पार ड्रिल होने के बाद इसकी जो काउंटर बना हुआ है आगे चौवालीस पॉइंट चार पाँच वाला, जो चौवालीस पॉइंट छः तक मैक्सिमम है, वो वाला काउंटर यहाँ पे बन रहा है, जिसकी डेप्थ है 9.4 से लेके 9.6, ये वाला काउंटर बन गया कंप्लीट। तो अब ये जॉब पूरा बन गया है जैसा कि आप ड्राइंग में देख रहे हैं। तो मेरे ख्याल से अब आपको ये प्रॉपरली समझ में आ जाएगी ड्राइंग की ये है क्या। अब इसको अगर बीच में से कट कर दूँ तो क्या क्या दिखेगा वो चीज़ आप ड्राइंग में देख सकते हैं, उसी को टू डी में यहाँ पे दिखा रखा है। ये इसका सेक्शनल व्यू है और अभी बाकी जो आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होगा वो आगे आ जाएगा कंप्लीट ड्राइंग में, ठीक है। जैसे कि आप देख रहे हैं इस ड्राइंग में आपको एक सेक्शनल व्यू दिया हुआ है और एक यहाँ पे इसका फ्रंट व्यू दिया हुआ है, ठीक है। फ्रंट व्यू में आप देखेंगे, सबसे पहले मैं फ्रंट व्यू की बात करता हूँ, इस साइड में आ जाइए, इसको जूम करके दिखाता हूँ। इसमें हमको क्या क्या दे रखा है यहाँ पे देखिए। सबसे पहले जो थिक लाइन्स है, मोटी मोटी लाइन्स है, उनकी बात करते हैं। ये अलग अलग डाया हैं, जब इस इनको देखेंगे अलग अलग डाया को तो और किस साइड से, ये देखिए सेक्शन लाइन में अगर इस साइड से, यहाँ पे देखिए सेक्शनल व्यू में अगर इस साइड से खड़े होके आप देखेंगे तो कौन कौन से डाया दिखाई देंगे, एक ये, ये, ये और ये जो जो डाया दिखाई दे रहे हैं, जो जो लाइंस आपको दिखाई दे रही हैं वो सारी इसमें है, ठीक है। तो सबसे पहले ये मैक्सिमम डाया जो दे रखा है कितना, निन्यानवे से सौ, एक एम एम की इसमें टॉलरेंस है। यहाँ पे देखिए मैक्सिमम डाया 99 से 100 तक दे रखा है। और दूसरा वाला ये डाया, उससे जस्ट छोटा वाला डाया यहाँ पे ये वाला सेक्शनल व्यू में भी मैं आपको बता दूँगी, ये वाला जो डाया है ये दे रखा है इन्होंने 56.6 से लेके 57.6 mm तक ये बना सकते हैं, एक एम एम जिसकी टॉलरेंस है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए डॉट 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 करके जो लाइन है गोल वाली, ये इमेजिनरी लाइन है, काल्पनिक है, ठीक है। पिच सर्किल डाया जिसको बोलते हैं वो 86 है। डाया 86 के ऊपर कितने होल ये माने यहाँ पे देखिए eight into eight point one, dia eight point one का होल करने हैं कितने, आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। और यहाँ भी देखिए एट इंटू फोर्टी फाइव मतलब आठ जो होल बनेंगे उनका जो एंगल होगा बीच का वो 45 डिग्री का होगा। यहाँ से ये 45 डिग्री, यहाँ से ये 45 डिग्री, ठीक है। तो इस तरह से ये डिटेल्स यहाँ पे दे रखी है। ये देखिए ये जो सेक्शन लाइन है इन होल के बीच से गुजर रही है, यहाँ से इस जॉब को कट कर दिया, ठीक है। और कट करके जब इसका साइड व्यू देखेंगे, सेक्शनल व्यू देखेंगे तो कुछ इस तरह से दिखाई देगा। ये जब यहाँ से कट करेंगे तो देखिए ये होल और ये नीचे वाला होल ये यहाँ पे रहा, ये बीच में जो आईडी छोटी वाली ये, ये बड़ी वाली आईडी, ये सब सेक्शनल व्यू में क्लियर दिख जाएंगे, इसलिए इधर सेक्शनल व्यू दिया है। और जो फ्रंट व्यू है इसमें क्या क्या दे रखा है, फ्रंट व्यू में मैक्सिमम डायमीटर और इसके बाद में जो है 56 से 57.6 तक जो डाया है वो ये वाला डाया, ठीक है। अब सेक्शनल व्यू में इन्होंने क्या क्या दे रखा है, सेक्शनल व्यू में आप देख सकते हैं क्या क्या, यहाँ पे ये flatness datum A B C तीन डेटम दे रखे हैं और इन्होंने runout भी मांगा है, ट्रू पोजीशन, parallelism और perpendicularity, ठीक है। ये जो जो चीज़ें हैं इनके बारे में भी हम डिटेल में बातें करेंगे कि ये सब क्या है, ओके। अब भी मैं बताता हूँ इसकी जो डायमेंशंस है उनकी बात करता हूँ। आपने ऑलरेडी देख लिया इसका थ्री डी सिमुलेशन किस तरह का है, जिससे आपको यहाँ क्लियर हो रहा होगा कि यह क्या है। यहाँ पे आप देख सकते हैं डायमीटर 31.6 से लेके 31.8, उस पर runout मांगा है 0.1 का, ठीक है, डेटम बी के रेस्पेक्ट में। डेटम बी कहाँ पे है, ये रहा। डेटम बी के रेस्पेक्ट में ये जो आईडी है ना, ये आईडी कितनी है, 20.13 से लेके 20, ठीक है। इस पे runout है, आईडी का runout point one four datum A और डेटम सी के रेस्पेक्ट में। डेटम ए कौन सा है, डेटम ए इसका ये वाला फेस है और डेटम सी यहाँ पे है, ये वाली आईडी। तो इनके रेस्पेक्ट में इसका runout point one four होना चाहिए और ये जो डेटम बी है इसके रेस्पेक्ट में इसका runout ये पॉइंट वन के अंदर अंदर होना चाहिए।
डेटम ए के डेटम बी के रेस्पेक्ट में इसका runout हो सकता है इस ओडी का। ये वाली जो ओडी यहाँ पे आप देख रहे हैं इसका runout हो सकता है पॉइंट वन मैक्सिमम, ठीक है। और बात करें यहाँ पे, ये देखिए ये जो स्टेप सा बना हुआ है यहाँ पे थ्रेड है, वो कैसे पता चला, यहाँ पे देखिए M forty two into one point five, ठीक है। सबसे पहले ये जो सिंबल है मैं इनके बारे में बता देता हूँ, उसके बाद सेक्शनल व्यू प्रॉपरली पूरा दिखाऊंगा, जिसमें इसमें क्या है कि ये लेटर थोड़े ब्लर हो रहे हैं, मैं दूसरी इमेज लेके और उसमें क्लियर करूँगा। अभी इनकी जो बात कर लेते हैं, ये जो सिंबल है flatness, flatness इस फेस पे मांगे 0.02। flatness के बारे में जानना हो तो मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और यहाँ पे देखिए perpendicularity, perpendicularity जो है इस जॉब की वो मांगी है किस पे, इस फीचर पे, ये जो आईडी बनी हुई है इस आईडी में, इस आईडी में perpendicularity मांगी है जिसका डायमीटर चवालीस पॉइंट छः से लेकर चवालीस पॉइंट चार पाँच डायमीटर है, जिस पे perpendicularity है diametrically point zero eight at maximum material condition respected to datum A, ठीक है। डेटम ए के रिस्पेक्ट में परपेंडिकुलर हो सकता है कितना, 0.08 मैक्सिमम मटेरियल की कंडीशन में। अब मैक्सिमम मटेरियल कंडीशन और लिस्ट मटेरियल कंडीशन के बारे में भी मैंने वीडियो बना दी है, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मेरी ड्राइंग की जितनी भी वीडियोस हैं उन सभी की मैंने एक playlist बना दी है जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। बात करें यहाँ पे ये parallelism, parallelism डेटम ए के रिस्पेक्ट में 0.06 मांगा है साइट माइक्रोन इस फेस पे। डेटम ए कौन सा है ये, तो parallelism इसी के रेस्पेक्ट में हो सकता है। डेटम ए ये वाला है, इस फेस के रेस्पेक्ट में इसका जो parallelism है वो साठ माइक्रोन मैक्सिमम हो सकता है, ठीक है। इस वाले फेस का जो ग्रूव वाले फेस है उस फेस का। और runout हो गया ट्रू पोजीशन, ट्रू पोजीशन ये जो थ्रेड वाला है इसकी ट्रू पोजीशन मांगी है, और यहाँ पे ये जो होल है इसकी भी ट्रू पोजीशन मांगी है। ट्रू पोजीशन की बात कर लेते हैं, true position M forty two की थ्रेड है, बयालीस का ये डायर रहेगा जिसमें 1.5 की पिच है, M forty two into one point five और सिक्स जी इसकी टॉलरेंस है, ठीक है। सिक्स जी टॉलरेंस रहेगी। ट्रू पोजीशन मांगा यहाँ पे, डायमेट्रिकली पॉइंट वन हो सकता है मैक्सिमम मटेरियल की कंडीशन में, respected to datum B at maximum material condition. Datum B जो मैक्सिमम मटेरियल की कंडीशन में होगा वहाँ पे ट्रू पोजीशन इसकी, ये वाला जो फीचर है ये थ्रेड वाला, इसकी ट्रू पोजीशन पॉइंट वन के अंदर अंदर हो सकती है, ओके। यहाँ पे ये देखिए फीचर कंट्रोल फ्रेम में ये वाला क्या दे रखा है, this features with should be true position, इसकी जो ट्रू पोजीशन हो this features true position diametrically 0.14 at maximum material condition respected to datum A and datum C at respect, uh, at maximum material condition, ठीक है। ये जो दे रखा है इसकी जो ट्रू पोजीशन हो सकती है वो 0.14 हो सकती है डेटम ए और डेटम सी की रेस्पेक्ट में मैक्सिमम मटेरियल कंडीशन पर। डेटम ए ये वाला फेस और डेटम सी ये जो काउंटर बना हुआ है इसके रेस्पेक्ट में ये 0.14 इसकी जो पोजीशन है वेरी कर सकती है मैक्सिमम मटेरियल कंडीशन में, ठीक है। ये दे रखा है यहाँ पे हमको, इसकी टॉलरेंस दे दी है पोजीशन की, ट्रू पोजीशन इसका ये होना ही चाहिए, ठीक है। अब एक क्लियर इमेज में मैं इसका जो सेक्शनल व्यू है उसकी पूरी डायमेंशंस आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखिए इसमें सारी डायमेंशंस क्लियर दिख रही हैं। ये जो देख रहे हैं आप, ये जो आउटर डायमीटर है ये 31.8 है, 31.6 से लेके 31.8 ये वाला डायमीटर ओडी जो है इसकी। और इसके बाद में ये वाली जो आईडी है, आईडी ये आईडी है 20.00 से 20.13, ठीक है। ये डेटम बी भी है यहाँ पे दे रखा है, देखिए ये डेटम का सिंबल है, ये ट्रायंगल जो दिख रहा है आपको ये डेटम का सिंबल है, ये बॉक्स में डेटम बी, ठीक है, डेटम बी ये वाला है। ये जो आईडी है ये डेटम बी है, बीच में देख रहे हैं आप ये सेंटर लाइन है, ठीक है। इसके बाद दूसरी ओडी यहाँ पे M forty two into one point five, ये बयालीस का डायमीटर होगा जिसमें 1.5 की पिच वाली थ्रेड कटेगी, सिक्स जी की टॉलरेंस है, ठीक है। और ये जो ग्रूव देख रहे हैं इसकी जो विड्थ है ये दे रखी है 6.1 से लेकर 6.6 ये चौड़ाई, और इसका जो डायमीटर वो देखिए इधर दिखा रखा है 35.5 से लेकर 36.0 तक, ये जो डायमीटर यहाँ पे दिखा रखा है। ये देखिए ये दोनों लाइनें ग्रूव के डायमीटर को शो कर रही हैं, ठीक है। इसके बाद ये जो डायमीटर है ये फ्रंट व्यू में दे रखा है इसका, उसमें कितना है 56.6 से लेके 55.6, 57.6 तक दे रखा है फ्रंट व्यू में, मैंने आपको पीछे बता दिया है पहले ही। और ये जो लेंथ है यहाँ पे देखिए 9.4 से लेकर 9.6 इस काउंटर की डेप्थ है। ये जो आईडी बनी हुई है ये काउंटर इसकी डेप्थ है। ये काउंटर का डायमीटर कितना है चौवालीस पॉइंट चार पाँच से लेकर चौवालीस पॉइंट छः, डेटम सी, ये डेटम सी है। और यहाँ पे flatness मांगी है पॉइंट जीरो टू की, ये डेटम ए है, ये वाला पूरा फेस जो देखेंगे आप ये डेटम ए है, ठीक है। और, और क्या है ये दोनों होल हैं। ये सेक्शनल व्यू कैसे, इसका कैसे पता चलेगा कि क्योंकि इसमें हैचिंग है, और हैचिंग कहाँ पे है, जहाँ पे मटेरियल है। ये जो देख रहे हैं आप होलो भाग, ये देखिए ये दोनों होल हैं, इनकी सेंटर लाइन है। और ये जो देख रहे हैं ये काउंटर, ये वाली आईडी है, ये वाली आईडी है, इसलिए यहाँ पे हैचिंग नहीं है, ठीक है। ये होल आठ होल जो बनने हैं वो वाले होल हैं। और जो लेंथ है, इस बात करें इसकी टोटल लेंथ की, टोटल लेंथ है इकतालीस पॉइंट एक से लेकर इकतालीस पॉइंट तीन तक इस जॉब की टोटल लेंथ हो सकती है। 35 से 36 एम एम ये वाली लेंथ, इस फेस से लेके यहाँ तक की लेंथ 35 से 36। और ये जो ग्रूव वाला फेस है इसकी बात करें पैंतीस, पच्चीस पॉइंट चार से लेके पच्चीस पॉइंट पाँच तक ये वाली लेंथ है, और 9.4 से लेके 9.6 ये वाली लेंथ है। यहाँ पे सारी लेंथ वगैरह आपको क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। और सभी डायमीटर भी मेरे ख्याल से क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई भी सिंबल में कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट करें, और जो मेरे व्हाट्सअप नंबर है उन पर ग्रुप में ऐड होने के लिए मुझे मैसेज करें, ऐड मी, वहाँ पे आप मुझे बता सकते हैं कि आपको किस तरह की वीडियोज़ की ज़रूरत है, मैं वैसे वीडियोज़ बना दूंगा, ठीक है। ये वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए मैंने ये जो भी सिंबल है इनको एक्सप्लेन नहीं किया है, इनके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियोज़ बना रखी है, वहाँ जाके आप देख सकते हैं, ठीक है।